Bihar वासियों को कोल्ड डे और कनकनी से फिलहाल निजात नहीं मिलने वाली। आज रात यानी कि गुरुवार को रात का तापमान 10 डिग्री के नीचे रहने का अनुमान है। 8 से 10 किलोमीटर की रफ्तार से चल रही सर्द पछुआ हवा और कुहासा की वजह से धूप नहीं निकल रही। इससे न्यूनतम पारा में थोड़ी बढ़ोतरी हुई है, लेकिन अधिकतम पारे में गिरावट हो रही है। इससे ठंड घटने के बजाय बढ़ रही है। अगले 48 घंटों तक ऐसे ही मौसम रहने का अनुमान है। इसकी वजह से पटना, अररिया, दरभंगा, गोपालगंज, गया, पूर्णिया, भागलपुर, सुपौल, पूर्वी चंपारण, बक्सर, सीतामढ़ी में कोल्ड डे रहा। गुरुवार को इन्हीं जिलों में कोल्ड डे के रहने का अनुमान है। बताया जा रहा है कि बिहार में पश्चिमी विक्षोभ दस्तक देने वाली है, इसी वजह से मौसम में फिर से बदलाव होगा। पूर्वानुमान में कहा गया कि शुक्रवार को कहीं-कहीं हल्की बारिश होने की संभावना है, जबकि 22 और 23 को पटना समेत बिहार के ज्यादातर हिस्सों में गरज के साथ बारिश, बिजली चमकने और ओला गिरने की भी संभावना है। वहीं गुरुवार को खराब मौसम का असर फ्लाइट की सेवाओं पर भी पड़ा। आज पटना आने वाली पहली और दूसरी फ्लाइट लेट हो गई, इस कारण यहां से जाने वाली पहली फ्लाइट को भी रीशेड्यूल कर दिया गया। आज कुल 12 फ्लाइट आने जाने में लेट हुई। इसमें सबसे अधिक बेंगलुरु की फ्लाइट करीब ढाई घंटे लेट हो गई, जबकि दिल्ली, बेंगलुरु और मुंबई की कुल आठ फ्लाइट आने जाने में कैंसिल हो गई है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के सतह पर शून्य दशमलव नौ किलोमीटर ऊपर उत्तर एवं उत्तर पछुआ हवा का प्रभाव बना हुआ है। इसकी गति 8 से 10 किलोमीटर प्रति घंटे की है। हवा और तापमान का संयुक्त प्रभाव देखा जाए तो 5 किलोमीटर हवा के प्रभाव के कारण शरीर को महसूस होने वाला तापमान दर्ज किए गए तापमान से 2 से 3 डिग्री कम होते हैं। अर्थात 5 से 7 किलोमीटर प्रति घंटे की हवा के प्रभाव के कारण 8 डिग्री का तापमान 6 डिग्री महसूस होता है। इससे सामान्य भाषा में कनकनी कहते हैं। अंततः ठंड भरी हवा के कारण राज्य के पश्चिमी और मध्य भाग के कुछ स्थानों पर अगले 48 घंटों तक शीत की स्थिति बनी रहेगी। मौसम विभाग के मुताबिक उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज तथा दक्षिण पश्चिम बिहार के बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ और औरंगाबाद, अरवल और दक्षिण मध्य बिहार के पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद के उत्तर मध्य बिहार के मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर में कोल्ड डे का प्रभाव होगा। इन जिलों में रात का तापमान 10 डिग्री से कम हो सकता है। मौसम विभाग का कहना है कि इन जिलों में 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलने वाली हवाएं अपना प्रभाव कनकनी के रूप में दिखाएगी। मौसम विभाग के मुताबिक बीते 24 घंटे में मौसम शुष्क रहा। रात के तापमान में कोई खास बदलाव नहीं हुआ, लेकिन राज्य के अधिकतर शहरों में न्यूनतम तापमान 10 डिग्री से कम रिकॉर्ड किया गया। इस कारण शीत दिवस की स्थिति बनी रही। सबसे कम न्यूनतम तापमान 7.4 डिग्री शेखपुरा में दर्ज किया गया। राज्य के प्रमुख शहरों में जहां शीत दिवस जैसी स्थिति रही, उनमें पटना, गया, भागलपुर, पूर्णिया, फारबिसगंज, सुपौल, दरभंगा और मोतिहारी सहित कई जिले शामिल हैं।